आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं oneplus eleven और oppo reno ten Pro का कंपैरिजन करेंगे। इन हैंड फील की बात करें तो oneplus eleven का वजन दो सौ पाँच ग्राम है और थिकनेस आठ पॉइंट पाँच एम एम और फ्रेम प्लास्टिक का है। Oppo Reno ten Pro का वजन एक सौ पचासी ग्राम है और थिकनेस सात पॉइंट नौ एम एम और फ्रेम प्लास्टिक का है। डिस्प्ले की बात करें तो oneplus eleven से छह पॉइंट सात इंच की AMOLED display है और fourteen forty by three thousand two hundred sixteen pixels के साथ एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ तेरह सौ निट्स की ब्राइटनेस है। और Oppo Reno ten Pro से छह पॉइंट सात इंच की AMOLED display है और ten eighty by twenty four twelve pixels के साथ एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ नौ सौ पचास निट्स की ब्राइटनेस है। और camera की बात करें तो oneplus eleven में ट्रिपल camera सिस्टम है, fifty M P plus forty eight M P plus thirty two M P और Oppo Reno ten Pro में ट्रिपल camera सिस्टम है, fifty M P plus forty eight M P plus thirty two M P। और फ्रंट camera की बात करें तो oneplus eleven में सोलह एम पी और Oppo Reno ten Pro में थर्टी टू एम पी है। performance की बात करें तो oneplus eleven में Qualcomm Snapdragon eight Gen two और एट जी बी या ट्वेल्व जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी या दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज है। और Oppo Reno ten Pro में Qualcomm Snapdragon seven seventy eight G और एट जी बी या ट्वेल्व जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी या दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज है। battery की बात करें तो oneplus eleven में पाँच हज़ार एम ए एच और सौ what charger है और Oppo Reno ten Pro में चार हज़ार सात सौ एम ए एच और अस्सी what charger है। O S या यू आई की बात करें तो oneplus eleven में android thirteen है और यह Oxygen O S के साथ चलता है और Oppo Reno ten Pro में Android thirteen है और यह Color O S के साथ चलता है। प्राइस की बात करें तो oneplus eleven की price five six nine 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 है और Oppo Reno ten Pro की प्राइस three thousand nine hundred ninety nine है। विनर की बात करें तो निर्णय लेने का सबसे अच्छा तरीका दोनों फोनों को आजमाना और देखना है कि आपको कौन सा पसंद है। देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें और अधिक ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।